हालो फ्रेंड्स ब्यूट्य आप नेचर यूट्यूब चैनल में आपसे भी का स्वागत है यह हमारा एस्टीपी ब्लॉक है जो कि हमने लास्ट येर यहां पे प्लांट्स लगाए थे इस पे यहां की जो एलिवेशन है वह 7900 फीट है तो इस बार जैसा कि यह लास्ट येर के प्लांट है तो इस बार काफी अच्छा इसमें कि फ्रूट आने की समभावना है क्योंकि जो फ्लॉरिंग है इसमें जैसा कि आप देख पा रहे हो काफी अच्छी फ्लॉरिंग हो रही है यह देखिए इस बार इसमें हमने नौचिंग भी की है ताकि इसमें जो खाली स्पेस है वहां पर फैदर्स हमें मिल जाए यह हमने लास्ट यह साड़ी तीन सो प्लांट्स लगाए थे हमने इस बार और इसमें फ्लॉरिंग रॉयल डिलिशिस से बहतर ही कह सकते मतलब अडवान से थोड़ी सी रॉयल डिलिशिस से रॉयल डिलिशिस मिक्सा है कहीं पर ज्यादा फ्लॉरिंग है कहीं पिंग बड है लेकिन इ अच्छी फ्लावरिंग है इसमें इस पार देखना होगा कि फ्रूट क्वालिटी कैसी निकलती है इस ऐलिवेशन पर मुस्ली देखना है यहां पर कि जो गाला वैराइटीज है यहां पर जैसे यह है डैविल गाला और डार्क बेरन गाला नहीं यहां पर लगा रखिया है तो उसमें हमने देखना है कि इस ऐलिवेशन में उसका साइज किस तरह से परफॉर्म करता है क्योंकि मुस्ली अभी डौट है कि इस ऐलिवेशन में उसमें साइज की समस्या रह सकती है गाला में इस ऐलिवेशन में तो गाला में हमने अभी देखना है कि उसमें साइज किस तरह करता है यह ब्लॉक मेरा उधर तक है आगे लास तक क्योंकि गाला अगर इस ऐलिवेशन में साइज अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा तो हमें यहां पे पॉलिनेशन के लिए कुछ और वेराइटी जैसे ग्रैनी समेत हो गया गोल्ड चीफ हो गया इस तरह की आप्शन हमें पड़ सकती है क्योंकि मार्केट में अगर फ्रूट भेजना है तो क्वालिटी एंड साइज दो मेजर फैक्टर है वह होना ज़रूरी है तभी आपको आपकी फसल के अच्छे फ्राइस मिल सकते हैं तो इस साल हमें एक्जेक्ट्ली आइडिया लग जाएगा इस पैशली ग छोड़ा दो आपको एब हो साल के लिए इस और कंशा अगरेब में इस जाइडा यह तो इस बार देखने को मिलेगा लेकिन डेलिशियस में मुझे लगता है कि डेलिशियस में साइस का शायद दिकत ना रहे लेकिन जो आपका गाला है उसका इभी डाउट है हाँ डिलिशि आती है या उसकी स्किन जो कलर है उसका ठीक रहता है वह हमें देखना होगा तो आपको यह ओचड कैसा लगा है कॉमेंट बॉक्स पे जरूर बताए थैंक यू